हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Glance Academy पर। आज के इस वीडियो में हम डिस्कशन करेंगे political science optional paper के अंतर्गत अरस्तु का अध्ययन। इससे पहले कि हमने क्लासेस में प्लेटो का पूरा विस्तार से अध्ययन किया है, जिसमें हमने प्लेटो के जो है कि महत्वपूर्ण विचार जो है आदर्श राज्य की स्थापना या फिर शिक्षा का सिद्धांत या न्याय का सिद्धांत, साम्यवाद का सिद्धांत या फांसीवाद का सिद्धांत, तो इन सभी सिद्धांतों का महत्वपूर्ण तरीके से जो है कि अध्ययन किया है, जो आपके यूपीएससी और स्टेट पीसीएस के सिविल सर्विसेज एग्जाम में जो आप लोगों का ऑप्शनल पेपर होता है PSIR या पॉलिटिकल साइंस इंटरनेशनल रिलेशन के अंतर्गत बहुत ही हेल्पफुल रहेगी वीडियो। जो दोस्त अभी चैनल पर नए आए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिएगा। और अगर अभी तक आप लोगों ने प्लेटो की वीडियो नहीं देखी है तो पहले प्लेटो की वीडियो को देखिए, फिर उसके बाद आप अरस्तु की वीडियो को देखेंगे तो ज़्यादा अच्छे से कंपैरिजन करके आप समझ पाएंगे। इसमें हैंड रिटन नोट्स के माध्यम से हम आपको बताते हैं कि कैसे बढ़िया उत्तर लेखन करना है, कैसे बेस्ट आंसर राइटिंग करनी है ताकि आपको अधिक से अधिक ऑप्शनल में मार्क्स मिल सकें। और इसके साथ ही साथ कॉन्सेप्चुअल आपकी क्लैरिटी होती है जो आपके ugc net, PGT exams और जितने भी असिस्टेंट प्रोफेसर के एग्ज़ाम्स में जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं यहाँ से वो आपके गलत नहीं होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं हम आज की क्लास की। अरस्तु के बारे में आज हम विचार करेंगे और इसको 3 से 4 क्लासेस में हम अरस्तु के इंपॉर्टेंट जो थॉट हैं, क्रांति का विचार, सम, स, और जो शासन प्रणाली है या आपकी जो है कि नाग दास प्रथा है, नागरिकता का विचार है, इन सभी चीज़ों को हम अध्ययन करेंगे। इसका राज्य कैसा था, इन सभी के बारे में। तो शुरुआत करते हैं हम जब क्लास की, तो सबसे पहला विचार आता है कि अरस्तु, यानी अरस्तु एक ग्रीक शासक, मतलब ग्रीक विचारक था जो मुख्य रूप से प्लेटो का शिष्य था और साथ ही साथ अरस्तु जो है सिकंदर जो विश्व का महान विजेता हुआ करता था उसका गुरु भी कहलाता है। अरस्तु ने जो था वो प्लेटो की संस्था थी एक अकादमी नाम से, जहां पढ़ाई करता था अरस्तु, ये वहीं का शिष्य था और प्लेटो के विचारों का इस पर जो है कि गहरा प्रभाव पड़ा था। क्यों? क्योंकि भाई सभी के विचारों पे या तो अपने परिवार या अपने समाज या अपने गुरु का प्रभाव पड़ता है, तो प्लेटो के विचारों का भी प्रभाव अरस्तु के विचारों पर बहुत ही बेहतर तरीके से पड़ा था, क्योंकि अरस्तु उनके गुरु थे। अच्छा, एक जानकारी आपको मैं बता दूं कि अरस्तु को ही हम क्या कहते हैं, फादर ऑफ पॉलिटिकल साइंस। क्या कहते हैं? फादर ऑफ पॉलिटिकल साइंस, अर्थात राजनीति विज्ञान का पिता कहा जाता है। इनको और भी बहुत सारे विषयों के पिता के रूप में जाना जाता है, लेकिन हम यहाँ पॉलिटिकल साइंस पढ़ रहे हैं तो आपको ये क्लियर होना चाहिए। बहुत सारे बच्चे बताते हैं कि प्लेटो को फादर कहा जाता है, तो मैं आपको क्लियर कर दूं कि प्लेटो को दर्शन शास्त्र का पिता कहा जाता है, father of philosophy, not a father of political science, बल्कि पॉलिटिकल साइंस का जो फादर होता है वो अरस्तु को कहा जाता है। अच्छा, अरस्तु की जो अध्ययन पद्धति थी, अगर हम इसकी बात करें तो इन्हों इनकी जो पद्धति थी वो कैसी थी? अरस्तु की आगमन अध्ययन पद्धति थी।
आगमन में क्या होता है कि पहले आप बहुत सारी घटनाओं का अध्ययन करते हैं, बहुत सारे उदाहरणों को देखते हैं, उसके बाद एक विशेष नियम बना लेते हैं कि भाई इस प्रकार के उदाहरण देखने पे, जैसे अरस्तु ने एक सौ अट्ठावन देशों के संविधानों का अध्ययन किया और उसके बाद एक नियम बनाया। कहने का मतलब है कि इसमें हम क्या करते हैं, इनकी जो अरस्तु की अध्ययन पद्धति है वो विशेष से सामान्य की ओर जाती है। और जब भी आप पढ़ते होंगे कि प्लेटो की जो अध्ययन पद्धति हमने पढ़ा है कि सामान्य से विशेष की ओर होती है, तो जो ये विशेष शब्द होता है इसका मतलब होता है आप कोई एग्जाम्पल की बात कर रहे हैं, किसी घटनाओं की बात कर रहे हैं। और सामान्य का मतलब होता है कि आप यहाँ पे कोई सिद्धांत का निर्माण कर रहे हैं, यानी कि थियरी दे रहे हैं, कोई जो है कि क्या दे रहे हैं, थियरी। तो कहने का मतलब है कि अरस्तु ने कोई घटना देखी, कोई उदाहरण देखा और उसको सिद्ध करने के बाद एक नियम बनाया कि ऐसी परिस्थिति में या पर्टिकुलर किसी सिचुएशन में कोई काम अगर होता है या कोई घटना होती है तो उस पर यही सिद्धांत लागू होगा। ठीक है। और अगर हम एक और बात जानना चाहें इसमें कि अरस्तु रूढ़िवादी समानता के समर्थक थे। कैसी समानता के समर्थक थे वो? अरस्तु जो है कि आपके रूढ़िवादी समानता के समर्थक थे। अच्छा, अभी दोस्तों ध्यान दीजिएगा कि अभी हम इस पे जो है कि आपने हैंड रिटन नोट्स के टॉपिक पे भी डिस्कशन करेंगे, लेकिन ये कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट है जिसको आपको समझना बहुत ज़रूरी है, उसके बाद ही हम आगे बढ़ पाएंगे। रूढ़िवादी जो समानता और साथ ही साथ विषमता के समर्थक थे, अर्थात अरस्तु जो है कि प्राकृतिक समानता असमानता के समर्थक थे। अरस्तु ये मान के चलते थे कि अगर प्रकृति के द्वारा पुरुष को शक्तिशाली और महिला को कमज़ोर बनाया गया है तो इसमें कोई भी गलत नहीं है। इस तरीके की बातें वो करते थे, जिसमें वो दो प्रकार की समानता की बात करते हैं। एक होती है निरपेक्ष समानता और एक होती है आनुपातिक समानता। कैसी होती है? आनुपातिक और निरपेक्ष समानता। निरपेक्ष समानता में कहते हैं कि व्यक्तियों के साथ समान व्यवहार करना चाहिए। किन व्यक्तियों के साथ? सभी व्यक्तियों के साथ समान व्यवहार करना चाहिए। अर्थात इस विचार का समर्थन समाज के गरीब वर्गों के द्वारा किया गया होगा, क्योंकि गरीब वर्ग चाहता है कि जैसी सुविधा आप अमीर वर्ग को दे रहे हैं वैसी हमें भी दीजिए। यानी इसको हम अंकगणितीय समानता भी कहते हैं। कौन सी समानता कहते हैं दोस्तों? अंकगणितीय समानता भी इसको कहते हैं। तो आपसे प्रश्न पूछ लेता है कि अरस्तु निम्नलिखित में से किस समानता के समर्थक थे, तो आपको बताना होगा निर, निरपेक्ष समानता के, जिसको अंकगणितीय समानता भी कहते हैं, और सामान्यतः यह समाज के गरीब लोगों द्वारा इसका समान मतलब कि समर्थन किया जाता था। जब वहीं आनुपातिक समानता की बात आती है, जिसको हम कुलीन तंत्रीय समानता भी कहते हैं। क्या कहते हैं हम? कुलीन तंत्री, क्योंकि इस आनुपातिक समानता का समर्थन गरीब नहीं बल्कि अमीर लोगों के द्वारा किया जाता है। वो कहते हैं समाज में जिस व्यक्ति के द्वारा जितना योगदान दिया जाता है उतना ही उसे जो है कि सुविधाएं प्राप्त होनी चाहिए। तो भाई गरीब व्यक्ति के पास तो संसाधन है ही नहीं, वो अपना ही भला कर ले, अपने ही परिवार का पोषण कर ले, वही उसके लिए बहुत है, वो समाज में क्या योगदान करेगा। लेकिन अमीर व्यक्ति तो समाज में योगदान कर सकता है, इसीलिए वो कहता है कि मेरा अगर योगदान ज़्यादा है समाज में तो मेरे को सुविधाएं भी अधिक प्राप्त होनी चाहिए, मुझे जो है कि कम सुविधाएं नहीं चाहिए। और इसी को हम ज्यामितीय समानता भी कहते हैं। तो दोस्तों ये तो था आपके अरस्तु के कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट की समानता कैसी है, अध्ययन पद्धति कैसी है, इनकी आगमनात्मक अध्ययन पद्धति है और फादर ऑफ political science इनको कहा जाता है। अब हम इनके एक मेन टॉपिक पर आते हैं जो हम पढ़ेंगे आज अरस्तु की दास प्रथा से संबंधित प्रश्न। और यहाँ हम समझेंगे कि किस तरीके से आप मॉडल आंसर राइटिंग कर सकते हैं, किस प्रकार से आपको अगर यूपीएससी में कोई भी दास प्रथा से संबंधित अगर प्रश्न आता है अरस्तु का तो आप उसमें कैसे आंसर राइटिंग करते हैं। क्योंकि दास प्रथा का विचार प्लेटो ने नहीं माना था, प्लेटो इस पर तटस्थ था एक तरीके से, लेकिन अरस्तु ने स्पष्ट रूप से कहा कि प्रकृति ने कुछ शक्तिशाली लोगों को दास बनाया है, कुछ बलशाली लोगों को दास बनाया है जिनके पास बुद्धि या विवेक तो नहीं है लेकिन शरीर से बहुत मजबूत है या शरीर से बहुत हैवी है, तंदुरुस्त है, उनको दास की श्रेणी में रखता है। स्पष्ट रूप से कहता है कि ये यूनानी लोग दास नहीं होंगे, क्योंकि यूनानी लोग तो बहुत बुद्धिशाली हैं, यानी बहुत समझदार लोग हैं। वो किसी और समाज के लोगों को कहता है, असभ्य समाज के लोगों को कहता है। तो यहाँ पर ये प्रश्न पूछता है यूपीएससी और स्टेट पीसीएस में भी कई बार पूछे गए हैं, इन पर आंसर राइटिंग करने के लिए प्रश्न पूछे गए हैं। साथ ही आपके ugc net jrf और PGT exam, GIC lecturer exam, assistant professor में भी यहाँ से प्रश्न बनते हैं। तो देखते हैं कि अगर आपकी सिविल सर्विसेज में अगर कोई प्रश्न इससे आता है, दास प्रथा से कोई भी प्रश्न अगर आता है, मैं आपको एकदम निचोड़ दे रहा हूं कि दास प्रथा से अगर कोई भी प्रश्न आता है तो आपको इंट्रोडक्शन कैसे लिखना है, कैसे उसके बारे में आपको तर्क लिखना है, कैसे उसकी भूमिका बनानी है और कैसे जो है कि कंक्लूजन लिखना है, तो आपका प्रश्न गलत नहीं होगा। मैंने प्लेटो की क्लास में बहुत विस्तार से डिस्कशन किया था कि आप अगर यूपीएससी में या स्टेट पीसीएस के एग्ज़ाम्स के जो मेंस एग्ज़ाम्स होता है उसमें अगर आपने अपने आंसर राइटिंग में ऑप्स भूमिका जो है और कंक्लूजन निष्कर्ष, अगर इन दो चीज़ों को बहुत बेहतर बना लिया तो मान के चलिए आपका 50% काम हो गया आंसर राइटिंग का, जो बहुत इम्प्रेसिव होता है। भूमिका कैसे लिखते हैं? भूमिका के लिए आपको अपने उस प्रश्न से संबंधित 3-4 फैक्ट आपको पता होने चाहिए और उनको हम कॉन्सेप्ट के साथ मिला के लिख सकते हैं, तब आपकी भूमिका बहुत अच्छी होगी। जैसे मान लेते हैं हम यहाँ पर शुरू करते हैं अपने दास प्रथा के संबंध में जो भी प्रश्न आएगा उसको कैसे लिखना है। तो दास प्रथा यूनानी अर्थव्यवस्था का आधार थी, पहली चीज़ किसका आधार थी? यूनानी अर्थव्यवस्था का। तो एक ये फैक्ट हो गया कि भाई यूनान में जो अर्थव्यवस्था चलती थी उसमें दास लोग जो थे वो कहीं ना कहीं घरेलू कामों में लगे रहते थे, या यूँ कहें कि वो खेती किसानी करते थे, परिवार के लोगों के साथ समय देते थे और उन में भी विवेक का विकास होता था, बुद्धि का विकास होता था, इस सारी चीज़ों के। और अरस्तु ने कहा कि दास तो मनुष्य की जीवित संपत्ति और परिवार के मूल तत्व भाग है, मूलभूत भाग है। मतलब जिस प्रकार से एक परिवार में उसके पति पत्नी बच्चे आते हैं, उसी प्रकार से दास भी उसी परिवार का हिस्सा है, बहुत ही महत्वपूर्ण हिस्सा है दास जो है कि। साथ ही साथ प्राकृतिक रूप में शक्तिशाली बलिष्ठ लोग दासों की श्रेणी में आते हैं। तो देखिए तीन चार फैक्ट या कॉन्सेप्ट में मैंने मिलाकर एक इंट्रोडक्शन तैयार किया। इसमें आप एक दो लाइन और लिख सकते हैं कि अरस्तु की पद्धति जो आगमनात्मक है और अनुभवात्मक वैज्ञानिक पद्धति है, इस तरीके से। और आप ये भी लिख सकते हो कि रूढ़िवादी और विषमता के समर्थक करने के आधार पर ही इन्होंने दास प्रथा का समर्थन किया, क्योंकि अगर हम दास से पूछेंगे तो वो कभी नहीं चाहेगा कि मैं दास बना रहा हूँ। लेकिन अरस्तु ने कहा कि दास परिवार का हिस्सा होते हैं और ये बहुत ही महत्वपूर्ण है हमारे यूनानी समाज को चलाने के लिए, यूनानी अर्थव्यवस्था को चलाए रखने के लिए। तो अरस्तु ने ये बताया। आज हम इन्हीं लोगों को वर्तमान में क्या कहते हैं, अपने हाउस सर्वेंट कहते हैं, फैमिली नौकर कहते हैं, फैमिली सर्वेंट कहते हैं, फैमिली स्टाफ कहते हैं। तो शब्द बदल गए हैं लेकिन विचार वही है, जज्बात वही है। दोस्तों आइए देखते हैं हम कि अरस्तु से जब पूछा गया कि भाई आप ये बताइए कि आप दास प्रथा का समर्थन क्यों कर रहे हैं, क्योंकि दास प्रथा कभी भी अच्छी नहीं रही है। अगर हम कार्ल मार्क्स का जब अध्ययन करेंगे तो कार्ल मार्क्स आदि समाज से बताता है कि दास प्रथा कभी भी अच्छी नहीं मानी गई है। तो अरस्तु ने कहा कि मेरी जो दास प्रथा है उसमें कुछ विशेषताएं हैं, हम उसी आधारों पे उसका अध्ययन करेंगे और उन्हीं आधार पे तर्क भी देंगे। जैसे अरस्तु ने कहा, अरस्तु सोद्देश्यात्मक पद्धति के आधार का समर्थन किया, मतलब इस आधार पे। अच्छा, टेलियोलॉजिकल मेथड इसको कहते हैं, सोद्देश्यात्मक अर्थात सउद्देश्य, मतलब कोई भी वस्तु अगर समाज में है, प्रकृति में है, तो उसका कोई ना कोई उद्देश्य होगा। जैसे चाकू है तो उसका उद्देश्य काटना है, आग है तो उसका उद्देश्य जलाना है। इसी तरीके से कोई व्यक्ति अगर बलशाली है शरीर से और बुद्धि और विवेक का विकास नहीं हुआ है तो उसका क्या उद्देश्य है, वो कुछ ना कुछ तो काम करेगा समाज में, तो वो दासों का काम करेगा, श्रम का काम करेगा। इसीलिए इन्होंने कहा कि विवेकशील व्यक्ति जब शासन संचालन में भाग लेंगे, जबकि विवेक शून्य व्यक्ति, जिनके पास विवेक नहीं होगा, बुद्धि नहीं होगी, वो व्यक्ति या दास घर के कार्य में सहायक होंगे। तो इस तरीके से राजा को एक मदद मिलेगी, अर्थात राजा और जो प्रशासन चलाने वाले जो व्यक्ति हैं उनको समय मिल सकेगा, घरेलू कार्यों से मुक्ति रहेगी, ताकि आप प्रशासन को बढ़िया चला सकें। दूसरा आधार उसने दिया कि जीव विज्ञान के आधार पर शरीर के दो भाग होते हैं, एक होता है अति महत्वपूर्ण और एक होता है सहायताकारी। इसी प्रकार समाज में भी वो बताता है दो महत्वपूर्ण भाग होते हैं, एक होता है अति महत्वपूर्ण यानी कि शासक वर्ग और एक होता है सहायताकारी अर्थात दास वर्ग होता है। यानी उसने किस तरीके से देखिए समाज को दो आधारों पे बांटा, जियोग्राफ बायोलॉजी के आधार पर, जीव विज्ञान के आधार पे, कि कुछ इंपॉर्टेंट ऑर्गन्स होते हैं हमारे शरीर में और कुछ होते हैं एक्सिलरी या वेस्टिजियल ऑर्गन्स कहते हैं। तो उसी तरीके से उसने कहा कि दास केवल और केवल हमारी सहायता करेंगे, न कि महत्वपूर्ण कार्य करेंगे, बल्कि महत्वपूर्ण कार्य शासक करेंगे और इन्हीं शासक और इनके परिवारों की मदद ये करेंगे। ठीक है, इसके आगे हम देखते हैं कि प्राकृतिक नियम है कि श्रेष्ठ अधीनों पर शासन करें, यानी जो श्रेष्ठ व्यक्ति है वो अपने अधीन या बुद्धि विवेक से जो कमज़ोर है उन पे शासन करे। अब यहाँ देखना, अधीन में अरस्तु महिलाओं को भी शामिल कर देगा और दासों को भी शामिल करेगा, क्योंकि महिलाओं में भी वो विवेक को कम मानता है। जबकि प्लेटो में यही विशेषता थी कि उसने शासन में राज्य करने के लिए अर्थात शासक बनने के लिए महिला और पुरुष दोनों को समानता दी थी। ये अरस्तु से कंपैरिजन करके आपको लगाना पड़ेगा। जब आप इस तरीके से आंसर राइटिंग कर रहे होंगे तो एग्जामिनर को बहुत ही इंप्रेसिव लगेगा और अच्छे मार्क्स मिलेंगे आपको। कह रहा है अरस्तु चौथे तर्क में कि दास प्रथा दासों के लिए भी उपयोगी है, क्योंकि जब वो मालिक के साथ रहते हुए दासों में नैतिक विकास संभव होता है। यानी जिस तरीके से जब वो मालिक के साथ रहेंगे, मालिक के अच्छे कार्यों को देखेंगे, अच्छे विचारों को समझेंगे, तो उनमें भी उस तरीके का विवेक और विकास होगा, जिससे वो भी अपने जीवन को सुधार सकेंगे, अपने जीवन के सही उद्देश्य को प्राप्त कर सकेंगे। अब बात करते हैं कि दास प्रथा की विशेषताएं क्या बताई। प्लेटो ने कौन-कौन से आधार पर कहा कि ये विशेषताएं होनी चाहिए, दास प्रथा हमारी अच्छी है। तो उसने कहा कि युद्ध बंदियों को दासों की श्रेणी में नहीं रखा जाएगा। ये अच्छी बात है, क्योंकि अफ्रीकी जो दास प्रथा थी, जो ब्रिटिश कॉलोनियन के समय, ब्रिटिश शासन के समय 18वीं शताब्दी में, उसमें युद्धबंदियों को दासों की श्रेणी में रखा जाता था और उनके साथ बहुत ही अमानवीय, बहुत बुरा बर्ताव किया जाता था। तो इस आधार पर तो अरस्तु ने कहा कि नहीं, दास प्रथा के साथ इतना बुरा व्यवहार नहीं होगा। साथ ही साथ दास प्रथा वंशानुगत नहीं होगी। दास प्रथा वंशानुगत नहीं होगी। ये जरूरी नहीं है कि किसी व्यक्ति को अगर दास बनाया गया है और उसके बच्चे में भी जो है कि दास के गुण दिखें। हो सकता है वो बुद्धि और विवेक से जो है कि अच्छा हो और वो समझदार हो, तो उसे दास नहीं बनाएंगे। तो प्रश्न आता है कि क्या अरस्तु की दास प्रथा वंशानुगत थी? ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन की बात मैं यहाँ पे कर रहा हूँ, जो ugc net jrf इस तरीके के प्रश्नों में आते हैं, तो हम कहेंगे नहीं, बिल्कुल भी वंशानुगत नहीं थी। इसने लिखा कि दासों में अगर नैतिकता का विकास हो जाएगा तो दास को अपने जीवन से मुक्ति मिल जाएगी। और वो नैतिकता का विकास कब होगा? जब वो राजा के साथ रहेगा, प्रशासक के साथ रहेगा, अपने परिवार के साथ रहेगा, तो जो है कि उसमें नैतिकता का विकास होगा। जिस तरीके से बच्चे अपने माता और पिता के साथ रह के नैतिकता और गुणों का विकास करते हैं, उसी तरीके से दास भी रहेगा और उसका भी नैतिकता का विकास होगा। इसीलिए अरस्तु ने शुरू में ही दासों को क्या किया, परिवार की संपत्ति बताया, यानी परिवार का हिस्सा बताया। वहीं दास के साथ मानवीय और मित्रतापूर्ण व्यवहार होना चाहिए। अरस्तु ने यूनानी लोगों को श्रेष्ठ बताया और इनको दासों की श्रेणी में नहीं रखा, बल्कि कहा कि जो बर्बर प्रजातियों को दास कहा और आधुनिक दास प्रथा से इसको भिन्न बताया। आधुनिक दास प्रथा का मतलब जो 18वीं शताब्दी में जो यूरोप, अफ्रीका में जो दास प्रथा थी उससे अलग थी, क्योंकि उसमें जो है कि अमानवीय व्यवहार होता था, गलत व्यवहार होता था, बर्बरता होती थी, ऐसा व्यवहार नहीं होगा। साथ ही साथ अरस्तु ने यह स्पष्ट कह दिया कि अरस्तु ने स्पष्ट कह दिया है और इस तरीके से अरस्तु ने स्पष्ट कहा कि यूनानी लोग को श्रेष्ठ बता दिया, यानी यूनान के लोगों को उसने कहा कि ये राजा बनने के गुण रखते हैं, प्रशासन बनने के गुण रखते हैं, ये दास नहीं बनेंगे। तो किसी भी विचारों में कहीं ना कहीं कुछ अच्छी बातें होती तो कहीं कुछ खराब बातें भी होती हैं। और एग्जाम में पूछा जाता है आपसे दास प्रथा, अरस्तु की दास प्रथा का समालोचनात्मक विवरण कीजिए, आलोचनात्मक परीक्षण कीजिए, आलोचनात्मक मूल्यांकन कीजिए, या स्टेट पीसीएस में पूछा जाता है कि अरस्तु की दास प्रथा क्या है और उसकी मुख्य विशेषताओं पर चर्चा कीजिए। तो ये आप इस तरीके से देख सकते हो कि पॉइंट वाइज, बहुत सारे बच्चे कहते हैं कि सर हम पैराग्राफ में लिखें तो अच्छी बात है पॉइंट वाइज में, तो सीधा उसका जवाब यही है कि अगर आप पैराग्राफ में लिखते हैं तो दो से तीन लाइन का पैराग्राफ होना चाहिए, उससे ज़्यादा बड़ा करेंगे तो एग्जामिनर बोरियत फील करेगा। और सबसे बेहतर क्या होता है, आपने हेडिंग डाली दास प्रथा की विशेषता और point one, one two three four five six, इस तरीके से उसको ईजिली दिख जाएगा। या कोई एक डायग्राम बनाया सर्कल करके उसके बीच में लिख दिया गोले में कि भाई क्या लिख दिया कि अरस्तु की दास प्रथा की विशेषता, फिर एक विशेषता, दो विशेषता, तीन विशेषता, चार विशेषता, पांच विशेषता, छः विशेषता, इस तरीके से भी आप दिखा सकते हैं, जो बहुत ही इंप्रेसिव और बहुत ही अच्छा माना जाता है। चलिए तो हम आलोचना भी देख लेते हैं कि अरस्तु की दास प्रथा की आलोचना क्या है, ठीक है। और अब हम देखते हैं कि दास प्रथा में विषमता को अगर प्राकृतिक आधार पर औचित्यपूर्ण ठहराया जा रहा है, जबकि दास प्रथा तो सामाजिक होती है, यानी प्राकृतिक आधार पर ही अरस्तु ने कह दिया कि कुछ लोग जो है कि अधीन होते हैं और जिनके ऊपर श्रेष्ठ लोगों को शासन करना होता है, जबकि दास प्रथा प्राकृतिक से नहीं होती, क्योंकि प्रकृति तो सभी लोगों को समान बनाती है। संसाधनों के अभाव में ही कोई व्यक्ति गरीब बनता है, कोई व्यक्ति बुद्धि और विवेक से पीछे हो जाता है और कोई व्यक्ति अमीर और बहुत शक्तिशाली बनता है। अगर उस व्यक्ति को भी संसाधन प्राप्त किए जाएं, संसाधन दिए जाएं, संसाधन मिलेंगे तो वो भी जो है कि गरीब नहीं रहेगा। लेकिन संसाधनों का अभाव होता है, संसाधनों का बंटवारा बहुत अच्छे से नहीं होता समाज में, कुछ लोगों को बहुत मिल जाता है, कुछ लोगों को बहुत कम मिलता है, इसीलिए जो है कि वहाँ पे प्रॉब्लम आती है। तो प्रकृ-, प्राकृतिक नहीं है बल्कि ये सामाजिक है दास प्रथा। प्रकृति ने कुछ को विवेकशील और कुछ को विवेक शून्य बनाया। यह विषमता प्राकृतिक नहीं अपितु सामाजिक है, क्योंकि प्रकृति कभी भी भेदभाव नहीं करती है। प्रकृति मुख्य रूप से सभी को हवा देती है, सभी को पानी प्रोवाइड करती है, सभी को धूप देती है, किसके साथ भेदभाव करती है? किसी के साथ नहीं करती है। प्रकृति पे आरोप लगा के, मतलब प्रकृति को आधार बना के अरस्तु ने क्या किया, अपनी दास प्रथा को बचाने का प्रयास किया, तो ये गलत है। अगला कह रहा है, इसमें कह रहा है कि दास विवेक शून्य है तो विवेक का विकास कैसे हो सकता है? यानी कहीं ना कहीं वो विवेक शून्य नहीं है, कुछ ना कुछ तो जानते होंगे, तभी तो उनमें जो है कि विवेक का विकास हो रहा है। क्योंकि वो कह रहा है राजा के साथ रहते हुए, परिवार के साथ रहते हुए उनका विवेक का विकास होगा और उन्हें दास के जीवन से मुक्ति मिल जाएगी। और एक तरफ वो कहता है कि दास विवेक शून्य होते हैं, जो व्यक्ति में जीरो है वो कैसे विकसित हो सकती है?
इसीलिए ये भी एक कॉन्ट्राडिक्शन बात है। और महिलाओं को अल्प विकास वाला बताया जो पूर्णतः त्रुटिपूर्ण है, और यहीं पर यह प्लेटो से अलग हो जाता है, जबकि प्लेटो महिलाओं को जो है कि इस तरीके का कोई संबोधन नहीं देता, बल्कि वो समान रूप से उनको मानता है, समानता का हक देता है, शिक्षा का हक देता है कि आप भी शिक्षा ग्रहण कर सकते हो, आप भी राजा बन सकते हो, आप भी जो है कि आदर्श शासक बन सकते हो। लेकिन यहाँ पर यह महिलाओं को अल्प विवेक बताता है। कहीं ना कहीं अरस्तु के इस पॉइंट पर पितृसत्तात्मक का विचार दिखता है, यानी वो पुरुषों को ज़्यादा श्रेष्ठ मानता है, न कि महिलाओं को। ये भी इसकी एक आलोचना है। वहीं सामाजिक विषमता को प्राकृतिक आधार पर सिद्ध किया गया, जो पूर्णतः कुलीन तंत्री विचार है कि आप कह रहे हो जो विषमता है वो प्रकृति ने बनाई है, जबकि असल में क्या है, वो समाज के द्वारा तय की गई है, क्योंकि अरस्तु अपने यूनानी समाज में जो देख रहा था उसी को वो लिख रहा था। तो ये तो गलत बात है कि भाई आपको पूरी चीज़ जानकारी नहीं है और आप कह रहे हो कि ये समानता जो है, ये विषमता जो है वो प्रकृति ने बनाई है। बिल्कुल नहीं बनाई, ये तो समाज ने बनाई है और समाज की विषमता को उसने प्राकृतिक आधार दे दिया। यानी ये कहीं ना कहीं राजा या कुलीन तंत्र के जो लोग हैं वो अपने आप को बचाना चाहते हैं, अपनी सत्ता को बचाना चाहते हैं, इसलिए उन लोगों ने ऐसा विचार पेश कर दिया, अरस्तु ने उस चीज़ को पब्लिश कर दिया। तो ये गलत है, यहाँ पर यह भी आलोचना है। और अब आता है दोस्तों आखिरी पॉइंट, सबसे इंपॉर्टेंट निष्कर्ष। देखिए मैं निष्कर्ष यहाँ पर क्यों नहीं लिख रहा हूँ पॉइंट में, क्योंकि प्रश्न की डिमांड क्या है। अगर मान लीजिए प्रश्न में आलोचनात्मक चीज़ें नहीं पूछी गई तो आप नेगेटिव कमेंट नहीं कर सकते। दूसरा, निष्कर्ष हमेशा पॉजिटिव होना चाहिए, कभी भी उसमें निगेटिविटी नहीं होनी चाहिए। अगर है भी तो प्रश्न की भाषा में होनी चाहिए, प्रश्न उठा के और फिर उसका सॉल्यूशन भी वहाँ देना होगा आपको। इसलिए प्रश्न की अगर डिमांड मान लीजिए पूछता है कि दास प्रथा का आलोचनात्मक परीक्षण कीजिए, तो हम लिख सकते हैं कि अरस्तु जैसा महान विचारक जो दास प्रथा को प्राकृतिक आधार पर जो है कि न्यायपूर्ण मानता है या घरेलू कार्यों के लिए जो है कि हेल्पफुल मानता है, तो ये एक अच्छा विचार है। लेकिन वहीं पे हम लिखेंगे, लेकिन दास प्रथा को विवेक शून्य मानना या प्राकृतिक आधार पर विषमता पर आधारित मानना, ये अरस्तु के विचारों की आलोचना भी है। तो इस तरीके से आप निष्कर्ष लिख सकते हैं। तो दोस्तों ये तो था आज की वीडियो का कार्यक्रम, और कल हम मिलेंगे आपको अरस्तु के एक नए टॉपिक के साथ। और जो दोस्तों ने जो है कि अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ दोस्त जो है कि चैनल सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में अरस्तु के नेक्स्ट विचार के साथ। तब तक आप प्लेटो की प्लेलिस्ट भी पूरी देखिए। नमस्कार।